Hello everybody, this is DIGRAS SINGH RAJPOOT, welcome to MagnetBrainz इस वीडियो से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं Class 8 civics का चैप्टर, चैप्टर है Confronting Marginalization आप बोलोगे इस शब्द पीछा नहीं छोट रहा है सर, Marginalization जी हां, पिछले चैप्टर में हमने Marginalization को समझ किया थे Understanding Marginalization was the chapter, ठीक है, उसे हमने देखा कि Marginalization होता क्या है, अब देखो Marginalization होता क्या है यह समझ में आ गया, और यह भी समझ में आ गया कि Marginalization होता है ठीक है, Minority Communities ज़्यादा Marginalization face करती है अब वो Religion के basis पर हो सकती, Minority Community, Custom के basis पर, Culture के basis ठीक है, societal level पर हो सकती, तो जैसे आदिवासी हो गए, Women हो गए, दलित हो गए, Muslim हो गए, सिख हो गए कोई भी जो एक Minority Group में आता है, वो Marginalization face कर सकता है अब यह जो chapter है हमारा, Confronting Marginalization तो Marginalization तो है, अधिकारों से वंचित तो किया जा रहा है अब हम उस चीज का सामना कैसे करेंगे, Confronting का मतलब क्या होता है कि सामना करना तो अब हम देखेंगे कि Marginalization का सामना कैसे किया जाता है लोगों के दौरा Connect कर लिया link, looping कर ली दोनों chapter में, यह कर लिया looping कर ली मतलब समझ गई कि हाँ chapter पूरा अच्छे से बहुत अच्छे तरह से पढ़ने वाले हो, समझने वाले हो, ठीक है तो अब देखो क्या है, understand the heading, जो मैंने बता चुका हूँ आपको and related with the previous chapter, आपने previous chapter से भी जोड़ ली कि किस तरह से previous chapter हमने marginalization को समझा था, अब हमने क्या देखा है कि marginalization से लड़ना कैसे, उसका सामना कैसे करना है ठीक, तो दो powerless such groups have fought, protested and struggled against being excluded or dominated by others minority communities माना कि powerless है, उनके पास में power नहीं होगी ठीक होतनी, जितनी majority के पास में होगी लेकिन इन सारे issues के बावजूद भी, कम power होने के बावजूद भी क्या होता है, कि जो minority groups है, जो marginalized communities है उन्होंने क्या किया दे है, fought, protested and struggled against being excluded or dominated by others, ठीक है जो दूसरे लोगों उन्होंने exclude किया, dominate किया है, तो उसके against में उन्होंने लड़ाई किये, आवाज उठाईए, ठीक है अब आप बोलोगे कैसे लड़ाई किये, तो मैं बोलूगा कि टैंक लेके चले गए थे और जो उन्हें marginalized करता तो उसको पर गोले बारू बरसा दिये थे, नहीं नहीं, ऐसे नहीं ठीक है, क्या होता है, religious solace, ठीक है, तो क्या होता है, एक तरह से, यहाँ पर आप क्या करते हो, solace में संत्वना दिखाते हो, किसी भी तरह से, आप क्या करते हो, peaceful protest जो हो गया, ठीक है, armed struggle, लेकिन हमेशा peaceful नहीं रहा है, हत्यार उठाने की दर्वत पढ़िए, तो हत्यार भी practices, उनके customs के कारण, या फिर उनका जो अभी societal status है, उस कारण से उनने क्या किया जा रहा था, discriminate किया जा रहा था, उनके उपर dominate किया जाता था, उनने अलग धलग कर दिया जाता था, तो यहाँ पर क्या होता है, कुछ communities अपने आपको self improve करने की कोशिश करती है, जैसे tribes है, तो कैसे marginalize करोगे, तो self improvement भी एक tool हो सकता है, marginalization से लड़ने के लिए, for confronting marginalization, self improvement can be a tool, ठीक है, फिर क्या होता है, and education, self improvement, education, पढ़ लिख लेंगे, तो वैसी अपने आपको स्थापित कर लेंगे, वो, ठीक है, economic uplift, तो economic uplift, क्या महनत की, काम की, ठीक है, कुछ ना कुछ बिजनस किय तब जाके वो क्या होते हैं, एक power पे आते हैं, there appears to be no one way of doing things, ठीक है, और इस तरह से जो हम confronting marginalization की बात करते हैं, there are multiple ways, ठीक है, जिससे जो tribes हैं, वो क्या कर रहे है, marginalization को confront करने हैं, उसके against में, आवाज उठा रहे हैं, what we are going to study in this chapter, और हम क्या पढ़ने वाले हैं, ultimately chapter में, तो what we are going to study in this chapter, हम क्या क्या पढ़ेंगे, ये चीज़ भी समझो, अब marginalization आगया ना समझ में, अब marginalization अगर समझ में आ गया, marginalization को लड़ने का तरीका समझ में आ गया, तो अब हमें क्या करना है, पूरा chapter तो समझ गया हैं, लेकिन फिर भी, ठीक है, we will read about some of the ways in which groups and individuals challenge existing inequalities, तो marginalization क के होने से जो existing inequalities है, जो आसमानता हैं ना समाज में, उन्हें किस तरह से खतम किया जाएगा, क्या आसमानता है, कैसे लोग confront करना है, वो सारी चीज़ें इस chapter में हम पढ़ेंगे, तो let us have a look on the topics which we are going to study in this chapter, what we are going to study in this chapter तो invoking fundamental rights, अब हम देखेंगे कि जो लोगों की लड़ाई मार्जनलाइजिशन के अगेंस्ट में, मान लो एक tribal community है, tribal community अगर marginalized feel करती है, तो वो आवाज क्यों उठाए, इस कारण नहीं क्योंकि वो marginalized feel करी है, उन्हें अच्छा नहीं लग रहा है, वो हक से आवाज उठाएगी कि उनके fundamental rights हैं कि उन्हें equal treatment मिले, अब जब equal treatment नहीं मिल ग्राउंड reality क्या है, वो साही चीज़े समझेंगे, protecting the rights of Dalits and Adivasi, अब देखो Dalits and Adivasi, तो Dalit और Adivasi दो important marginalized communities हो गई, जो minority में हैं, तो इनके rights को protect करने के लिए government ने क्या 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 क्या, क्या laws हैं, ये सारी चीज़े, story of Kabir, Kabir कौन थे, तो आप क्या बोलते हैं, war movie के Kabir को मत ले आना है यहाँ पर ठीक है, यहाँ पर अलग चीज़ पढ़ेंगे हम, तो story of Kabir, वो सारी चीज़े में आपको बताने वाला हूँ, story of Kabir से मैं आपको समझाओंगा कि how he confronted marginalization, ठीक है, एक important historical figure, saint, ठीक है, inspiration जो कहना है आपको, clear, the scheduled caste and scheduled tribe prevention of atrocity act 1989, चलो, lawyer बनाएंगे आपको class 8th में, तो अब एक law पढ़ेंगे हम, schedule caste and schedule tribe के बारे में, यह law क्या है, किसको protection दे रहा, schedule caste or schedule tribe को दे रहा है, क्या-क्या provisions है, इस law में, वो सारी चीज़े पढ़ेंगे, ठीक है, this crouch of manual scavenging, manual scavenging क्या होता है, क्या समस्या है है, यह हम पढ़ेंगे, इस chapter में, फिर आदिवासी and demand and the 1989 act, तो अब यह जिस जो 1989 का एक्ट आया है, तो उसमें, क्या सही है, क्या गलत है, उसको और थोड़ा सा critical point of view से देखेंगे, ultimately, conclusion जो है, इस chapter का, वो समझेंगे, वर NCRT solutions, तो इतनी सारी चीज़ें हैं, जो हम इस chapter में क्या करने वाले है, पढ़ने वाले है, बड़ा क्या नहीं हुआ है, यह बताना, ठीक है, तो यहां तक साइज चीज़ें पढ़ लिया है, हमने किसी प्रकार को कोई डाउट है, तो feel free to ask in comment section, वैसा मिलते हैं, नेक्स वीडियो में, till then, stay connected, keep learning, thank you, thank you very much, इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे, invoking fundamental rights, fundamental rights को invoke करने की बात पढ़ेंगे अब, invoke करना मतलब क्या है, कि उसे implement करवाने की बात की जारी यहां पर, कि आप किसी चीज़ से inspiration लेके, प्रेरना लेके क्या कर रहे हो, कि आप यह कह रहे हैं, ठीके, तो क्या हो रहा है कि देखो, कहानी से गार जोड़े हम confronting marginalization हमारा chapter है, तो कही ना कई, किसी एक community को, क्योंकि वो minority section को belong करती, तो marginalization face करना पढ़ता है, अब marginalization तो हो गया, लेकिन वो क्या हमने बताया था, कि दियार confronting marginalization, वो उस marginalization का सामना करते हैं, जब उन्हें उनके अधिकारों से बंचित किया जाएगा, तो वो आवाज उठाएंगे, उठाएंगे अब जब आवाज उठाएंगे, तो आवाज उठाने के लिए क्या चाहिए, माइक चाहिए, तो वैसी अब जब वो बोलेगे कि नहीं हमारे साथ गलत नहीं होना चाहिए, हमें हमार अगया ना समझ में तो invoking fundamental rights क्या है तो fundamental rights क्या हो जाता कंधा बन जाता है fundamental rights के ऊपर बंदूग रखी जाती है और बात की जाती है कि marginalization नहीं होना चाहिए ठीक है ? तो fundamental rights ऐक base बनता है जिस basis पे marginalized community बोल सकती है क्या कि हमारे fundamental rights वाले हो रहे है marginalization के कारण और इस कारण से marginalization सही नहीं है आगे ना समझ में यही पूरी कहानी है देखो क्या होता है तो fundamental rights their position in the constitution fundamental rights की position क्या है आपने पढ़ा ऐसी साल civics में recall करो ज़रा जल्दी से क्या है कि fundamental rights बहुत basic rights है वो government भी चाकी नहीं छुड़ा सकती है आपसे ठीक है वो आपके हैं आपकी आत्मा के हैं ठीक है इन एलिनियेबल हैं आपके अंदर समाय हुए हैं वो rights आया समझ में यह तक तो fundamental rights की position अगर constitution में देखो तो बहुत मजबूत है clear as far as marginalized are concerned they have drawn on these rights in two ways और marginalized communities जो है तो वो इसी मतलब इसी argument को क्या करती है इसी argument को अपने favor में लेती है कि fundamental rights जब हमें इतने rights देते हैं ठीक है fundamental rights जो है constitution में दिये गए उनकी position बहुत strong है तो वह दो बाते बोलते है marginalized communities दो by insisting on their fundamental rights they have forced the government to recognize the injustice done to them ठीक है गलत हो रहा है गलत होता रहेगा जिसके पास शक्ती होगी वो क्या होगा वो खड़ा हो जाएगा बोलेगा कि गलत हो रहा है तो वह बच जाएगा जिसके पास शक्ती नहीं होगी जिसके पास power नहीं होगी वो कैसे बोलेगा कि गलत हो रहा है उसे तो सहनी करते रहना पड़ेगा यही ठीक चीज हो रही थी marginalized के साथ में ठीक जब constitution नहीं बना था हमारा आजादी नहीं मेरी तो उसके पहले क्या होता था तब भी थी तब भी हम देखते थे तो क्या है रिलीजेस डिफरेंस थे तब भी हम देखते थे ट्राइबस को क्या किया जाता था पिछड़ा हुआ माना जाता था ठीक है और ट्राइबस तब क्या कर रहे थे सहन कर रहे थे क्योंकि उनके पास कोई option नहीं था ब्रिटिश के पास जाएंगे तो ब्रिटिश और ज्यादा ब राइट दे दिया आपने दो समझना बहुत important चीज़ है अगर मानलो मैंने आपको अधिकार दे दिया है कि आपको equally treat किया जाएगा और कोई unequal आपके साथ treatment कर रहा है तो आप बोल सकते हो क्यों क्योंकि मैंने आपको अधिकार दिया है तो वैसे ही जब constitution में हमने देखा कि fundamental राइट्स है fundamental राइट्स के साब से सबको equally treat किया जाएगा लेकिन अब क्या हो रहा है कि constitution में राइट्स होने के बावजूद भी society में कहीं कहीं क्या किया जा रहा है तब क्या होगा तब marginalized community क्या बोलेगी वह बोलेगी कि यह fundamental राइट्स हैं और government को फिर वो बोलेगी हमारे स साथ injustice हो रहा है इस पर ध्यान दो क्योंकि आप नहीं तो पहले बोला है constitution में कि injustice नहीं हो सकता है आया ना समझ में तो fundamental right के through ने एक अपनी argument को present करने के लिए stage मिल जाता है ठीक है और क्या है second they have insisted that government enforce these laws और फिर उसके बात में आप अगर government भी बोलतेगी हाँ यार लगतो रहा है कि आपके fundamental rights violate हो रहे है आपके साथ inequality हो रहे है आपके साथ injustice हो रहा है तो marginalized communities क्या बोलेगी देखना नहीं है आपको हाथ पे हाथ रखके नहीं बैठना आपको कुछ करना है हमारे लिए second they have insisted that the government enforce this laws तो जिस तरह से बताया है कि हाँ ये laws का violation होके हमारे साथ में injustice हो रहा है ये तो बताएंगे वो साथ ही साथ बोलेंगे कि इन laws का violation हो रहा है तो इनके against में क्या करो आप protection दो हमें protection के लिए laws बनाया जाए they have insisted that the government to enforce this laws in laws को लागू किया जाए आगे ना समझ में तो अब इसको तीन शवद में sum up करते हैं चलो हम fundamental rights marginalization और किस तरह से invoke करके आप मतलब fundamental rights पर काम करते हुए कम कर सकते हो marginalization को तीन चीज़े हैं बस ठीक है आपको fundamental rights दियेंगे आपके साथ अगर marginalization हो रहा है तो you can use those fundamental rights for invoking your basic rights ठीक है जो आपकी basic livelihood है उसको आप क्या करवा सकते हो ले सकते हो आपके against में जो injustice हो रहा हो से आप क्या कर सकते हो चालेंज कर सकते हो clear यह देखिलो अब आगे क्या है the struggles of the marginalized have influenced the government to frame new laws in keeping with the spirit of fundamental rights अब जो मैंने आपको बता है कि जब लोग बात करने लगी कि हमाई साथ गलत हुआ और गलत हुआ तो इस गलत को सही करने के लिए आपको laws बनाना होगा government से बोल दिया तो अब government ने इन चीजों को ध्यान में रखते हुए क्या करना है start किया government ने इन चीजों को ध्यान में रखते हुए laws बनाना चालू किये तो जब लोगोंने protest किया होगा जैसे यह जब उन्होंने insist किया होगा कि नहीं आप तो law बनाओ तो government भी pressure में होगी तो marginalized communities के influence में आके government had framed new laws in keeping with the spirit of fundamental rights ठीक है fundamental rights की बातों को ध्यान में रखते हुए laws बनाए होंगे जैसे example देखें हम तो example में article 17 article 17 आपका constitution का क्या बुलता है untouchability को abolish करता है untouchability को abolish कर दिया यह आपका fundamental right है अब मानलो कोई दलित है किसी दलित के साथ में वो unjust treatment हो रहा है उसे marginalized कैसे feel करवाया जा रहा है कि उसे गाओं के किसी common well में से common जो तालाब रहता है कुआ जो रहता है तो उसमें से पानी नहीं निकालने दिया जा रहा है तो वो अपने आपको marginalized feel कर रहा है अब वो जाएगा government के पास बोलेगा क्यों क्यों क्योंकि मेरा fundamental right है article 17 के हिसाब से कि untouchability should be abolished और यह मेरे साथ unjust treatment कर रहा है मुझे untouchable की तरह treat कर रहा है आगे ना समझ में तो इस तरह से क्या हो रहा है अब देखो अब ये article 17 fundamental right marginalization हुआ कुए पर पानी नहीं देने दिया क्या किया है उस इंसान ने सीधे अपने fundamental right को अपने कंदे पर बिठा के लेगा और बोला देखो भाई ये इसका violation हुआ है क्या करना चाहिए laws violate हुए punish करो उन लोगों को आयना जमन में तो ऐसे क्या हो रहा है कि invoking fundamental rights का topic बहुत अच्छी तरह सब clear होना चाहिए आपको आगे देखो क्या है related with the article 15 अब article 15 क्या बोलता है इसी चीज़ से जोड़ो article 15 constitution का ये बोलता है that no citizen of India shall be discriminated against on the basis of religion, race, caste, sex, place of birth तो तीन शब्दा गए religion, race, caste, sex ट्यकिंजे में तोआप untouchables के साथ में अगर marginalisation हो रहा हैext تو बोलतेगे कि हमार article 15 nebs कहा गया है और जब आप हमें marginalised feel कर वाओगे तो आप क्या कर रहे हो हमारे साथ discrimination कर रहे हूं ठीक है तो article 15 यहां पर भी violet हो रहा है article 15 यहां पर भी violet हो रहा है women के साथ अगर किसी तरह का marginalization होता है तो women भी आवाज उठा सकती है ठीक है they are pushing us to the margins which is not fair ठीक है our fundamental right is being violated आया ना समझ में तो यह पूरी कहानी है किस तरह से fundamental right आपके लिए बहुत मददगार साबित हो सकते हैं वो बता है मैंने आपको आगे देखो तो therefore using the provision in the constitution constitution में provision दिये और fundamental right के तो क्या किया जाता है Dalits can invoke or draw on fundamental rights और rights ठीक है in situations where they feel that they have been treated badly by some individual or community or even by the government ठीक है तो in short अगर कहें तो यह marginalized किया जाता है Dalits को tribes को किसी एक religious community को किसी एक linguistic community को किसी एक specific group को वो women भी हो सकता है तो वो क्या कर सकते हैं वो अपने fundamental right का इस्तमाल कर सकते हैं using the provision in the constitution वो यह बोल सकते हैं कि हमारे साथ गलत हुआ है हमारा marginalization हम सहन नहीं करेंगे we would confront marginalization मजएदार ठीक है अब देखो क्या similarly the minorities अब यह तो मैंने आपको क्या बता दिया यह मैंने आपको बीसिकली अगर देखे तो हम जैसे दलिट्स वगेरा का वो इशू लेके बताया कि अगर marginalization उनका होता है तो वैसे और भी fundamental rights है क्या है तो एक fundamental right यह भी है कि जो religious minorities है उनको अधिकार है कि अपना educational institutions वगेरा चला सके यह हमारा fundamental right है ठीक है जितनी भी religious minorities है तो देखो क्या होता है similarly the minorities have been drawn on fundamental rights given in our constitution ठीक है right to freedom of religion and cultural and educational rights यह आपका fundamental right है ठीक है तो आप जब देखते हो क्या कि मदर से वगेरा जो रहते है तो वो खोलने की चलाने की permission दी जाती है government के द्वारा ठीक है funds तक दिये जाते है तो यह क्यों दिये जाते है क्योंकि minorities को अपना religious and cultural values जो है जो अपना educational system है educational rights है उन्हें protect करने की आजादी है अब क्या होता कि कोई अगर उन्हें marginalized करता है तो अपने इस right का इस्तमाल कर सकता है उसके against में जाने के लिए दूसरी चीज government से support लेने के लिए भी ठीक है तो constitution tries to ensure cultural justice to such groups तो अब वो कोई सा भी religious minority हो बीट मुस्लिम सिख साही ठीक है कोई भी हो तो क्या होगा कि हर religious minority के को cultural justice ensure करने के लिए कि मतलब उसे सांस्कृतिक रूप से न्याय मिल जाए ठीक है cultural justice क्या है कि आप किसी के cultural educational rights को promote करने के लिए उसे अपना educational इंस्टिट्यूट खोलने दे रहे हैं जहां पर वो अपना culture के बारे में पढ़ा सके तो government support करेगी तो अगर उसे लगता है कि मार्जनलाइस फील कर रहा है को इसके अगेंस्ट में जा रहा तो government से protection मांगेगा क्यों क्योंकि बोलेगा यह मेरा fundamental rights है तो आगेंस्ट में कि fundamental rights जो है वो बहुत important role प्ले करते हैं जब भी बात होती है किस चीज़ की जब भी बात होती है आप अगर अपना जो marginalization जो हो रहा है तो उसके अगेंस्ट में struggle launch करना चारहें और फिर उस आप से क्या होता कि government protect करेगी तो हमने समय समय पर देखा कि article 17 ठीक आर्टिकल 15 उसके बाद में cultural or educational rights है हमारे तो यह सारे अधिकार जो है इन अधिकारों का इस्तमाल करके minorities वो language के basis पर हो सकती है ठीक है societal minority हो सकती है जैसे दलित्स हो गए अधिवासी हो गए तो इन सारे लोगों को protection मिलता है और अपना जो marginalization वो सफर कर रहे है उसके अगेंस्ट में आवाज उठा सकते हैं कर सकते हैं ठीक है clear तो यह सारा सब कुछ पढ़ा हमने इस टॉपिक में आई होप चीजे समझ में आई हैं किसी प्रकार के डाउट है तो marginalization को जो उनके साथ में जो उनके उपर domination established किया जा रहा है या फिर जो उनको अलग किया जा रहा है सोसाइटी से तो उसको वो confront करती है confront करती है सामना करती है marginalized communities और सामना करने के लिए वो अपने fundamental rights का सहारा लेते हैं ठीक है fundamental rights के सहारे वो क्या करने वाले आवाज उठाएंगे चलो आवाज उठा लिए अब आवाज उठाएंगे तो क्या बताएंगे वो बताएंगे हमारे साथ गलत हो रहा है और गलत हो रहा है यह गवर्मेंट की responsibility है कि वो laws बनाएं ठीक है यहां तक कहानी हमने आपको बताई थी अब कहानी को आगे वड़ाते हैं तो जब गवर्मेंट की responsibility बनती है कि वो marginalization को खतम करने के लिए जब government laws बनाएगी तो वो laws laws for the marginalized कहलाएंगे simple ठीक है अब देखो क्या है तो government make laws to protect citizens गवर्मेंट की responsibility जो भी कानून लाती है तो गवर्मेंट कानून क्यों लाती है क्योंकि वो सारे लोगों को बचाना चाहती है उनको protect करके रखना चाहती है कहीना कहीन उनके आसानी के लिए laws बनाए जाते हैं मानते उस चीज को तो government ने तो क्या किये laws बना दिये government make laws to protect citizens ठीक अब देखो क्या होता है government laws बनाती है still for the protection of marginalized there are specific laws and policies लेकिन अब यह जो laws बनाए तो यह in general सभी के लिए तो जो समान थे जो equal थे सभी को protection मिल गया चलो लेकिन जो लोग पीछे रह गए थे वो तो पीछे रह जाएंगे अब मानलो आपके सारे दोस्तों जा रहे हैं साध मैं। सारे दोस्त एक साथ चल सकते हैं की speed से तो वो सब तो आगे लेकिन एक दोस्त देरे-देरे चलता था विचारा बहुत मोटा था तो अब क्या है वो तो पीछे रह गया ना उसे लाना पड़ेगा तो ट्रॉली करके बिठा के लाओगे कि नहीं अब तो उस तरह से क्या है कि still for the protection of marginalized there are specific laws and policies ठीक है तो marginalized section क्योंकि वो पीछे रह गया या फिर उसे अलग किया गया society से तो उन लोगों के upliftment के लिए special policies specific policies बनाएगी government तो अगर आपको ध्यान हो तो government क्या करती है government committees बनाती है एक committee बनाई थी सचर committee जो पिछले जाप्टर में पड़ी थी हमने आया याद चलो याद आगा है गरदे निला दी आपने उदर से तो अब मुझे comment section में आप नाम बताएंगे कि was the chairman of such a committee ठीक है हिंटर देता हूँ सचर नाम था उनका सचर था मतलब नाम में ठीक अब देगो क्या तो government क्या करती स्पेशल स्पेसिफिक लॉज बनाने के लिए दे सेट अप committees और अंडर्टेकिंग अ सर्वे ठीक है सर्वे होते हैं committees बनाई जाती है recommended policies और schemes तो यह committee जो होती है surveys जो होते तो इन basis पे कुछ policies recommend किये जाती है कुछ schemes recommend की जाती है फिर क्या होता है फिर इन policies और इन schemes के उपर government काम करना चालू करती है तो government works over it government in schemes पे इन policies पे काम करना चालू करती है तो अब देखो समझना इसी इसको कुछ भी law बनाना तो ऐसे हवा में नहीं बन जाता है कि रात में सोय थे प्राइम मिनिस्टर सुबह उठे हो ने बुल दिया चलो यह law बना देते है सपने में आया था proper एक procedure follow किया जाता है committees बनती है committees recommendation देती है उन recommendations के बारे में सोचा जाता है सारे points ने include करेंगे कुछ points include करेंगे कुछ points neglect कर देंगे तो यह पूरी एक process होती है ठीक है अब आप सोच सकते हो why do the laws for the marginalized are made बनाये क्यों जाते marginalized लोगों के लिए तो देखो for promoting social justice social justice क्या होता है कि यह society है ठीक अब यह society में सारे लोग equal नहीं होते है तो ताकि क्या हो ताकि आप social justice सामाजिक निया है जिसे कहते हैं कि society में equality आ सके वो promote करने के लिए आपको laws बनाना पड़ेंगे अब थोड़ा सा इसे explain करते हैं कैसे देखिए समझिए तो promoting social justice यहाँ पर समझो तो apart from the implementation of the constitution constitution तो बनाएं constitution में fundamental rights भी हैं उनकी मदद से आप आवाज उठा सकते हैं कि आपके साथ marginalization नहीं होना चाहिए लेकिन हो गया तो अब क्या होगा कि आपको special protection देने के लिए आपके upliftment के लिए कुछ special laws तो लगेंगे ही मानते हैं उस चीज़ को ठीक है तो specific schemes schemes are launched for Dalit and Adivasi communities और इसी चीज़ को ध्यान में रखते हैं कुछ specific schemes बनाई जाती है क्यों बनाई जाती है ताकि Dalit और Adivasi communities जो है यह marginalized communities इन्हें marginalized communities करना पड़ता है तो Dalit और Adivasi communities क्या कर सके अपलिफ्ट हो सकें उनका भला हो सकें तो example के लिए जिसे हम क्या देखेंगे free or subsidized hostels for students of Dalit and Adivasi communities are being provided तो जैसे कोई Dalit community है या फिर Adivasi community के बच्चे हैं तो उनके लिए क्या रहता है subsidized hostels रहते हैं subsidized hostels में मतलब क्या है कि कम पैसों में उन्हें रहने को मिल जाता है free hostels भी रहते हैं तो जैसे image मिला मैंने लगाया है यहां पर आप देख सकते हों कि आपने आपके शहर में आपके जहां भी आप रहते हैं तो आपको देखने को होस्टल वगरा ready करवा देती है फिर क्या होता है जैसे reservation policy भी एक social justice को promote करने का एक tool है हमने देखा कि special laws बनाए जाते है marginalized के लिए तो reservation भी उसी का एक part हो गया कैसे reservation उसी चीज़ का एक part हो गया वह मैं समझाऊंगा तो reservation दिया जाता education और government employment में तो हम देखते हैं क्या की schedule caste और schedule tribe की बच्चे जो रहेंगे उनको कम number लाना होगा compare करा जाए तो general category की बच्चों से क्यों क्यों क्योंकि general category जो है तो consider किया गया देखो अब यहां पर दो तीन में आपको disclaimer पहले ही देखे चल देता है तो आप comment पर चालो हो जाओगे तो गलत है यह तो गलत है तो क्या होता है कि यह ऐसा था यह जब independence मिली हमें में आजादी मिली तब उस समय पर ऐसा देखा गया कि क्या है general category के जो लोग है जो so called upper society है हमारी class के जो अपर कास्ट के लोग है तो उन लोगों के पास में facilities थी लेकिन schedule caste schedule tribe यह कुछ ऐसे लोग थे ठीक है यह sections ऐसे थे जो पढ़ेंगे ना उन्हें तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए reservation policy लाया गया government के दुआरा बहुत जिबता simple जितना lucid हो सकता था है उन्हें बताए आपको तो आप देखो इसमें arguments है बहुत सारी कुछ लोग बोलते हैं कि तलवार खोल लेते हैं कि reservation गलत है तो जरा रुखो सोचो समझो गलत है तो किस context में वह भी समझो मैं आपको आजादी की समय क्या situation थी फिर क्या होता है कि reservation का benefits मिलता है schedule का schedule tribe के लोगों को तो उनका धीरे धीरे upliftment होता है ठीक है तो बहुत सारे schedule का schedule tribe जैसे आज के समय में जो इनसान क्या कर रहा है job कर रहा है जैसे के example देते हम आपको ठीक है आज के समय में जो इनसान 30 साल 35 साल का है उससे यह पूछना कि जब वो पैदा हुआ था तब उसकी society की मतलब तब उसके family की या फिर कह सकते तब उसकी community की क्या condition थी ठीक है आप level playing round पर आऊ गए ना आप वो पीछे से उठा के आपको बराबर पर लिया है तो अब आपको उंगली पकड़ा के चला रहते ना वो उंगली छोड़ देना चाहिए reservation वाली ठीक है तो वो argument बिल्कुल आपकी valid है क्योंकि आप आज के context में बात कर रहो लेकिन जब reservation डाला गया थो तो उसके पीछे यार एक चीज़ बताओ constitution makers जो थे तो तुमसे तो समझदार थे उससे भी समझदार थे ठीक है तो उन्होंने जो सोच के डाला reservation वो एक से reservation के उपर आपको एधियान रखना कि government इस तरह से special schemes वगेरा launch करती है क्यों launch करती है ताकि क्या हो ताकि social justice को promote किया जा सके अब अगर आपको यह जानना है कि how does the reservation policy works तो वो समझा देते हैं ठीक है आगे ना laws for the marginalized topic तो clear हो गया कि कैसे laws बनाया जाते है marginalized के लिए तो committees committees की recommendation फ जो how does the reservation policy works clear तो government across India have their own list of schedule caste और दलिच schedule tribes या फिर जो tribal communities होते हैं backward and most backward caste तो government के पास में लिस्ट है कि हम यह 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 लोग क्या है schedule caste schedule tribe backward caste को belong करते हो यह marginalized है यह पीसे रह गाए fine अब देखो क्या होता है students applying to educational institutions and those applying for post in government are expected to furnish proof of their caste और tribe status ठीक है तो अब यहाँ पे क्या है कि government ने तो recognize कर लिया अब आप बोलो के मैं किस category में आता हूं तो आपको पता है वो और आपको पता है लेकिन government को आप कैसे बता हो तो आपको अपना caste certificate दिखाना पड़ेगा आपक कि यह proof है भाया मैं इस category को belong करता हूं जिस category को government marginalized बोलती है चलो government marginalized बोलती है आप उस category का आपने certificate देखा दिखा दिया If a particular Dalit caste or a certain tribe is on the government list then the candidate from that caste or tribe can avail the benefits of reservation ठीक है और अगर कोई उस specific caste को belong करता है तो वो क्या कर सकता है Reservation के benefits ले सकता है Reservation क्या है देखो माल लो किसी एक government institute में 100 बच्चों की जगा है तो आप सौ बच्चों में क्या होगा आपको पता है कि general category के लोग जो है तो वो क्या है नमबर में जादा है और नमबर में जादा होने के साथ क्या है वो competitive है competitive in the sense क्या है कि वो मतलब जो presume करके चले हम वो पुरानी बात जब constitution मना था उस हिसाब से तो उनके पास facilities है वो अराम से क्या कर सकते हैं school यहाँ पर आ सकते हैं fees दे सकते हैं लेकिन क्या होगा लेकिन schedule cast और schedule tribe के बच्चे नहीं आ पाएंगे ठीक है तो क्या कर दिया गया ऐसा कर दिया कि सौ में से 20 seats 30 seats यह क्या कर दी रिजर्फ कर दी ठीक है 20 या 30 seats reserve कर दी मतलब बोलती है 20 से 30 seat पर कौन रहेंगे इन seats पर general category का इनसान नहीं आएगा जिसके लिए reserve करें schedule cast के लिए करिए तो schedule cast schedule tribe के लिए करी तो schedule tribe वाकि दोनों के लिए कि जाती है तो अब क्या होगा कि pass होने के लिए जिसके highest number होंगे वो जाएगा seat को लेगा ठीक है तो जिसके highest number होंगे मतलब general category वाले ने किसी ने 100 में से 80 number लेया किसी 90 number लेया तो उनके बीच में competition है अब ये तो schedule cast और schedule tribe के लिए है तो schedule cast में जो सबसे जादा number लाएगा तो पहली seat उसको मिल गई फिर schedule cast के ही लोगों में सो जो second number पर सबसे जादा number लाएगा तो second seat उसको मिल गई है तो क्या होता कि इन 20-30 seat में competition क्या हो गया आपने कम कर दिया ये reserve कर दिया आपने बोल दिया कि इन पर schedule cast ये schedule tribe का ही इनसान आएगा तो उस तरह से क्या है कि ये reservation आपने provide कर दिया categories को identify किया लोगों ने अपना मतलब proof दिया कि हम इस category को belong करते हैं और वो फिर क्या कर सकता है reservation के benefits को enjoy कर सकता है for admission to college government defines a set of cut off marks ठीक है ये cut off marks क्या होती है तो जैसे ये seat मतलब 100 seat थी मैंने बताया आपको तो 100 seat में से 20 seat अगर मानलो schedule cast के लिए reserve करिये तो वो schedule cast को क्या करना होगा कि ये 20 seats पे अपनी position को ensure करने के लिए cut off list दे दी जाती है कि तुम्हें कम से कम इतने number लाना होगा कम से कम इतने क्यों क्यों क्योंकि जो पहला number पर आया न schedule cast की category में उसने इतने number secure करें तो ये cut off हो गया है आपको यहां से number लाना है इस तरह से तो क्या किया जाता है cut off list की minimum marks का quota दे दी जाता है कि इतने number से जिसके उपर आएंगे तो 20 बच्चे अगर इस number से उपर लाएं तो उनको 200 seat दे दी हमने जो कि क्या होती है जो कि जो general level होता है जो normal इंसान जो किसी category को belong नहीं करता है उससे कम होता usually तो इस कारण से क्या है लोगों को बड़ा घुस्सा आता है कि reservation गलत है ठीक है आज के context में मैं मानता हूं आपकी बात गलत हो सकता है क्योंकि जो लोग able है वो भी उसका benefit अगर enjoy करेंगे तो गलत है ठीक है लेकिन जो constitution makers ने जो सोच के डाला था तो उनकी सोच बहुत साफ थी उस बारे पर clear है those who have done reasonably well and secured marks above the cutoff ठीक है जो cutoff number से उपर लाया है तो उसको क्या होगा cutoff points are entitled to benefits of reservation यहां पर भी ऐसा है कि cutoff जो रखा है तो general के लियो cuts of जादा होता है schedule cash के लिए कम होता है schedule drive के लिए को और तो यह संहतल है को उस माक से उपर लाना होता है exam में जाने के लिए भी मतलब exam clear करके noakrie पाने के लिए और एक्जाम क्लियर करके किसी कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए भी एडुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में नमबर लगाने के लिए अपना तो यह इस तरह से फिल फ्री तो आस्किन कमेंट सेक्शन तिल एन स्टे करेंटे कीप लर्निंग थैंक यू थैंक यू बेरी मच्छ हलो आवरीबड़ी दिस दिग्रास संग राजपूत वेलकम तो मैगनेट ब्रीन्स इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में पढ़ेंगे प्रोटेक्टिंग दी राइट्स ओफ दलित एन आदिवासी अभी तक हमने क्या देखा चैप्टर में अभी तक हम इस बनाई जाती है for the upliftment of marginalized communities मांते हो marginalized communities के upliftment के लिए laws बनाए जाते हैं ठीक है साथ ही साथ एक और चीज़ ये भी देखना है आपको कि there are laws that guard against the discrimination and exploitation of marginalized communities marginalized communities का exploitation होता है discrimination होता है यहां तो आपने क्या जैसे reservation लाए ताकि आप उसको uplift कर पाओ नीचे से उपर ले जा सको marginalized communities को दूसरा क्या है कि marginalized communities जाने लाइक इस्तिती में भी बचे मतलब उनका exploitation ना हो उनके साथ discrimination ना हो ऐसे laws भी बना जाएंगे मान लोगा किसी के साथ क्या किया जारा unjust treatment किया जारा किसी को discriminate किया जारा तो वो laws भी बनाना पड़ेंगे भले के लिए तो बुरा हो रहा है तो उस बुरे को रोखने के लिए भी laws बनाना पड़ेंगे आगे समझ में तो यह चीज थी आपने डैम बनाया लेकिन डैम में कही है तो हथ पिर बांदो बैठो और कहानी सुने के अच्छे से ठीक है यह जो कहानी बहुत thought provoking है ठीक है आपको सोचने पर मजबूर करेगी और आपको एक एक स्टोरी लाइन समझ में आएगी कि कैसे जो दलिट्स और आदिवासी जे उनके राइट्स को protect किया जा सकता है क्या किया जाना चाहिए और ठीक है तो protecting the rights of दलिट्स और आदिवासी इस चीज को हमपड़ने वाले है स्टोरी आफ जक मंगलूर ठीक है अब देखो एक और चीज़ है यहाँ पर एक जो हमारा हीरो है मुवी में वो कोन है उसका नाम है रतनाम ठीक है तो रतनाम अपने मुवी का हीरो है अब क्या होता है कि रतनाम के गाओं में अपर कास्ट कम्यूनिटी के लोग भी रहते हैं तो गाओं के देवता की पूजा पाठ होती सारी चीज़ें होती धुम धढ़ा के से सारी सीज़न की जाती है और वहाँ पे एक रिच्वल यह होता था कि जो आजबाजों के गाओं से प्रीस्ट आते थे थे ना तो उन प्रीस्ट के पैरों को दुलाया जाते थे जैसे बोल मतलब यह दलित कम्यूनिटी को विलॉंग करते थे और वो पैर धूने का काम करते थे ठीक है किसका प्रीष्ट वगिरा जो आते थे उस रिच्वल में अब रतनाम 20 साल का हो चुका था रतनाम पढ़ रहा था इंगिनिरिंग स्टुडेंट था ठीक है तो इंगिनियर्स तो व दलित कम्यूनिटी से रिच्वल का एक इतना इंपॉर्टेंस दे रहो कि दलित कम्यूनिटी पेर्ध होएगी और सारी चीज़ें करेंगी लेकिन उन्हें मंदिर में कभी जाने नहीं देते हो तो रतनाम जो रहता है तो रतनाम क्या कहते था रफ्यूस कर देता है इस चीज को करना होगा जो अपर कास्ट कम्यूटी के लोग थे उन लोगों ने बोल दिया कि यह पढ़ने लिखने के कारण यह लड़के में इतने घट सा गए इतनी कम उम्र में 20 साल में लड़का हमारे अगेंस में कैसा जा सकता है ठीक है और फिर तरह तरह के आर्गूमेंट्स की जो दूसरे दलित लोग थे उन लोगों ने क्या सोचा कि हम रतनाम के अगर सपोर्ट में खड़े हो जाएंगे कि रतनाम मत दोहे तू तो पेर ठीक है तो उससे क्या होने वाला उससे यह प्रॉबलम होगी कि कल को हम जिन अपर कास्ट कम्यूटी के लोगों क्या काम करने जाते तो जो अपर कास्ट कम्यूटी के लोग रहते हैं वो रतनाम को क्या बोलते हैं कि रतनाम और रतनाम की फैमिली को एक तरह से हम क्या कर दे हैं सोचली बाइकॉट कर दिया अब क्या होता है देखो तो यहाँ पर जब सोचली बाइकॉट किया गया रतनाम की फैमिली को तो व रतनाम की जो एक हट रहती है तो रतनाम की हट में क्या कर देते हैं आग लगा देते हैं रतनाम अपनी जान चुड़ा के कैसे भी भागता है वहां से अपनी मां के साथ बाहर निकल के जाता है अब रतनाम पहुच गया पुलिस स्टेशन ठीक है अब देखो तो रतनाम पुलिस स्टेशन पहुचने के बाद में बोलता है क्या कि मेरे साथ गलत हुआ है दलित कम्यूटी को बिलॉंग करता है इसका मतलब यह नहीं कि मैं पैरद होंगा पहली चीज दूसरी चीज क्या है कि इनों लोगों ने मुझे मानने की कोशिश करी है तो अब क्या है तो वो इस लोकल न्यूस को क्या करने लगी कवर करने लगी है क्लियर है तो आप देखो यहां से क्या निकल क्या थी चीज़ें कि यह जो मुद्धा है अब वो क्योंकि अब पूरा लॉग के हिसाब से चलेगा ना पुलिस है तो फंडामेंटल राइट है कि आपके साथ नहीं होता है तो अब क्या पकड़ने वाला है अब यह इस जो है वो एक तरह से एक बड़ा इस बनने वाला है तो नो डाउट कहीं ना कई सपोर्ट मिला होगा गवर्मेंट ने सपोर्ट दिया और अने उसके राइट्स को रिस्टोर किया जो भी वॉय लेट हुए थे लेक तो यह मैं आपको पूरी कहानी बताइए जात मंगलूर में जो हुई थी ठीक है अब इट एक्पेंगे इंसिडेंट डेट यूज प्रोटेक्शन प्रोटेक्शन प्रोवाइड टू देम बाइलो अब देखो आपने यह देखा कि रतनाम जो है तो रतनाम डरा नहीं क्यों क् प्रोटेक्शन दिया है तो उसको समझ में आया कि हाँ यार मेरे लिए लौज है तो उसने उन लौज का इस्तमाल किया रतनाम ठीक हैं फाइलिंगा केस अंडर दी सेड्यूल कास्ट एंड शेड्यूल ट्राइब प्रेवेंशन ऑफ एट्रोसिटीज एक्ट नाइट सेड्यूल कास्ट सेड्यूल ट्राइब प्रेवेंशन ऑफ एट्रोसिटी एक नाइट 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 करते हो और कोई सरिफ कास्ट लेंग्वेज इन सारी बेसिस पर आपके साथ डिस्क्रिमिशन करता हो गलत है उसे प्रोटेक्शन विला ठीक है नाओ एनलाइज एंड क नेलसीर के साथ साथ ने आपको सका साथ का संकुलूजन देना एक प्रोपर रॉपर डेखो क्या होता है तो हमारी यह जो है एडिंग है प्रॉटेक्टिंग दी राइट्स और दिवासीश ठीक ही है तो अब इहां पर क्या हुआ रंगट को प्रोटेक्शन के राइट्स को और वही चीज यहां पर देखने को मिली law थे तो मतलब एक law है तो उसके चलते रतनाम ने आवाज उठा पाया रतनाम अपने मतलब कह सकते हैं अपने साथ जो डिस्क्रिमेशन हुआ उसके अगेंस्ट में बोल पाया तो इस सेंस में यह बहुत जादा जरूरी था और यहां प टॉपिक्स की तरफ आगे बढ़ते हैं यहां तक चीज़ें क्लियर हैं किसी प्रकार के डाउट हैं तो फिल फ्री तो आस्किन कमेंट सेक्शन तिल देन स्टे कनेक्टेट कीप लर्निंग थैंक यू थैंक यू बेरी मच हलो एवरीबड़ी इस दिग्राश सिंह राजपू इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में पढ़ेंगे दी शेडियूल कास्ट एंड शेडियूल ट्राइब प्रेवेंशन आफ एट्रोसिटीज एक्ट नाइटीन आगे जो है ठीक है तो अब देखिए क्या हैं यहां पे अभी तक हमने जो चाप्टर पढ मदद करते हैं रतनाम की कहानी से आपने देखा समझा था कि कैसे रतनाम ने प्रोटेक्शन के लिए इस लौका यूज किया था अब लौ है क्या किन बारों में किन चीजों के बारे में बात करता है लौ वो सारी चीज़े हम आपको बताने वाले हैं इस लिए उसका आगे 1989 ह होता है ठीक है अब सवाल या था क्यों फ्रेम किया गया था तो समझो जैसे अमने देखा कि रतनाम ने उस लौकी मदद से अपने आपको बचा लिया ना तो बचा क्यों पाया वो क्योंकि वो लौ था तो वो लौ की जो डिमांड थी वो कहीं ना कहीं उन्ही सिच्वेशन में बनिये जहां पर marginalized communities बहुत कुछ सफर कर रही थी तो demands made by Dalit and other that the government must take seriously the ill treatment and humiliation Dalits and tribal groups face in everyday sense ठीक है दलित और जो tribal groups थे तो जो वो ill treatment face कर रहे थे उस ill treatment को properly recognize किया जाना चाहिए किसके द्वारा properly recognize किया जाना चाहिए government के द्वारा और बहुत सारे Dalit और दूसरे marginalized group इस चीज़ के लिए आवाज उठाने लगे थे इस चीज़ की demand करने लगे थे ठीक है तो अब जब इस लोगों ने demand करना start कर दी यह तो एक background बन गया किस चीज़ के लिए इस law के लिए एक पीछे क्या कह सकते हैं कि इस law के लि तो फिर क्या होता है during 1970s and 1980s number of assertive Dalit group came into being and asserted their rights ठीक है तो बहुत सारे परिशान पीडित जो groups थे तो वो लोग एक सांथ इखटे हुए थोड़ा सो उनके पास में जैसे जब strength lies in unity यह सुनाया है अपने की शंगटन में शक्ती होती है तो जब सारे लोग एक सांथ आ है तो न वो एक तरह से inhuman है ना अम आनव अम आनवता है कि साथ में हमारे साथ ऐसा वेवार कर रहे हैं और वो गलत है जो ऐसा कर रहा है उसे punishment मिलना चाहिए तो जब लोगों ने protest करना स्टार्ट किया तो क्या होता है अब protest करना भी स्टार्ट किया government से demand भी कर रहे थे साथी साथ मे देखो रतनाम के case में आपने क्या देखा क्या सीखा रतनाम की case से आपने simple सी चीज़े देखी कि रतनाम के पापा रतनाम के दादा उस चीज़ को perform करते हुए आ रहे थे तो रतनाम कोई ऐसा लगा कि वो कर रहे लेकिन मैं नहीं करूँगा क्योंकि रतनाम पड़ा लिखा थोड़ा सा समझा चीज़ों को ठीक है अब क्या हो रहा था कि यह जो groups demand करने लगे थे उनके rights के ऐसा ill treatment हम नहीं सहन करेंगे तो उन्होंने demand करना government से start किया सांती साथ में जो चली आ रही थी प्रथा है उन्हें बंद कर दिया तो they refused to perform their so called caste duties and insisted of being treated equipment लगी तो उन्होंने बो रहे हैं यह उन्हों लोगोंने क्या करना इस start कर दिया पोस करना start कर दिया उन्होंने बोल दिया कि हम हमारी जो so called caste duties है caste duties जैसे बोल दिया कि एक example देते हैं कि हम देखते हैं कि एक group को untouchable consider किया जाता है और जो leather workers होते हैं तो उनका काम क्या होगा कि अगर किसी भी गाव में किसी भी animal की death हो जाती तो उसको skin off करना ठीक है उसकी छमडी निकालना तो और उससे leather बनाना यह काम उसका रहेगा एक untouchable का तो अब क्या होगा उसने बोल दिया कि मेरी कोई caste duty मैंने responsibility नहीं लिए अगर मान लोग मेरे पास कुछ कमाने को नहीं है तो मैं करूंगा भी अगर करना start कर दिया और demand के साथ में क्या करना confront करना सामना करना start कर दिया किस चीज़ का उन उन सारी बातों का जहां पर वो marginalization face करते थे ठीक है तो therefore Dalit groups demanded new laws that would list the various sort of violence against Dalit and prescribed stringent punishment for those who indulged in them तो अब दलिप क्या करने लगे यह सारी चीज़ों पर आपको ध्यान देना है कि Dalit groups ने यह demand करना start कर दिया कि जो हमारे against में इस तरह के discrimination करता उन्हें punishment मिले और अपनी cast duties को उन्होंने चुले में डाल दिया बोल दिये कि हम अब perform नहीं करेंगे ठीक है अपने बंदी नहीं बनाया हम एक तरह से फिर क्या होता आगे देखो क्या है तो अब इस act को इस एक्ट के चलते protection तो मिला ही मिला है protection के साथ साथ government ने law recognize भी किया कि अच्छा यह हो रहा है आपके साथ में government ने intensity of crime को क्या क्या identify कि यह सारी चीज़े crime के दाएरे में आ जाएगी तो government ने क्या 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 mode of humiliation को सबसे पड़े identify किया दलिंट goals बोल रहे थे कि हमारे साथ क्या होता है in human behavior होता है थीक है हमारा humiliation होता हमार क्या किया जाता है प्रताणित क्या जाता है हमारी जो as a human being जो नहीं किया जाना ची back तो गौर्मेंट ने बोला कि हाँ ऐसा ऐसा किया जाता ऐसा नहीं होना चाहिए तो गौर्मेंट ने रिकगनाइस किया कि इस तरह से हिमेलेशन तो होना ही नहीं चाहिए ठीक है बहुत फिजिकली हॉरिफिक एंड मौरली रेप्रिहेंसेबल ठीक है तो मौरली रेप्रिहेंसे आट दस लोग मिलके दो लोगों को पीट रहे हो तो यह physically horrible यह बहुत डरावना होता है तो इस तरह के सारे humiliations को क्या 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 अपोस किया किसने इस तरह के सारे humiliations को अपोस किया और identify किया government ने इस law में ठीक है तो देखो क्या है तो force मतलब यह कुछ नहीं होना चाहिए nobody should force a member of schedule caste and schedule tribe to drink or eat any inedible or obnoxious substance ठीक है obnoxious मतलब क्या होता बहुत जो घिनोना होता है ना किसी भी चीज़ का जैसे मान लो क्या है ऐसे instances हो है मैं आपको बता रहू है practical instances है कि लोगों के पर urine किया गया उन्हें जो schedule caste के लोग थे तो उन्हें force किया गया to drink urine ठीक है अब यह क्या है यह को punishment मिलेगी इस law में identify किया गए कि इस तरह से कुछ नहीं होना चाहिए फिर क्या है forcibly removes clothes from the person or member of a schedule caste or schedule tribe और punish them और her naked or with painted face on our body और commits any similar act which is derogatory to human dignity यह शब्द ढाल दिया मतलब क्या है कि बहुत broad dimension दे दिया कि जो human dignity के towards derogatory होगा जो कहीना कि हर आदमी का अपना सम्मान होता न जिसे कि example देना किसी ने अच्छे कपड़े पहने अब उनके कपड़ों पे इंक भी डाल दोगे तो क्या हो गया उनको अपने सम्मान को ठेस पहुच जाएगी और यहां क्या हो रहा था तो rural areas में ऐसा होता है कि schedule काश या schedule tribe के लोगों को क्या किया जाता है उनका face paint कर दिया अधिवासी को इन सारे अधिकारों से आप वंचित नहीं कर सकते उनको डिस्प्लेस नहीं कर सकते या फिर उनके साथ में यह पोजिशन उनके fix है यहां से आपको हिलाना नहीं है ठीक है तो क्या पोजिशन actions which deprived them of their meager resources for which force them into performing slave labor तो अब क्या होता है कि कुछ actions ऐसे होते हैं कुछ landlords वगड़ा तो वह क्या करते हैं कि जो दलित और आदिवासी होते हैं उनकी जो meager income की जो कह सकते हैं जमीन हो गए उनकी छोटी सी ठीक है तो उनकी livelihood के लिए वो source of meager income है एक मातर जो छोटा सा कुछ कमा रहे हैं खा रहे हैं वो उनका काम चल रहा है अब आप आदिवासी हो के जंगलों पर जाकर कर लोगे शेडिल काश के लोगों से जमीन चुडा लोग फिर क्या है the act has the provision to punish those who wrongfully occupies or cultivates any land owned by or allotted to a member of schedule caste और schedule tribe और gets the land allotted to him transferred ठीक है आप जैसे disposes मतलब हो यह कि आप उनको उनकी position से नहीं हटा सकते हो आप किसी दलित के पास में किसी tribe के पास मगर जमीन है तो आप क्या है forcefully उनसे जमीन खरीद नहीं सकते हो बीच नहीं सकते हो इस schedule caste, schedule tribe, prevention of atrocities act जो है तो उसके अंदर एक provision ये भी डाला गया कि देखो मैंने आपको starting में क्लियर कर दिया था कि law protection तो देता है protection के साथ में law कि सीज के बारे में बात करता है कि ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए तो वो ये provisions discuss कर रहे हैं अभी इस topic में आप पूरा law तो पढ़ सकते हो उनको displays नहीं कर सकते हो वहां से ठीक है अब देखो क्या है crime against Dalits and tribal women ये भी recognize किया गया इस law के अंदर के दिखते है क्या होता है दलित और tribal women के against में crime होता है कैसे तो the act seeks to penalize मतलब ये crime होता है और act क्या करने वाला penalize करने वाला जो लोग ये crime perform करेंगे the act seeks to penalize anyone who assaults or uses force on any women belonging to a scheduled caste or scheduled tribe with intent to dishonor her ठीक है अगर मान लो किसी भी इनसान ने किसी भी scheduled caste scheduled tribe की महीला को dishonor करने की जरुरत की ठीक है क्या कर सकते हो आप उसको किसी तरह से sexually assault कर सकते हो physically assault कर सकते हो तो वो सारी चीज़ों क्या किया गया है इस law के अंदर जो इंसान ये करेगा उसको क्या किया जाएगा पिनलाइस किया जाएगा ये सारे provisions डाले गए इस law में आपको समझ में है schedule caste and schedule tribes prevention of atrocities act जो है तो इस act में क्या क्या चीज़े हैं किस तरह से काम करती है वो सारी चीज़े हमने इस वीडियो लेक्शर में डिसकस करी है तो अब यहां तक हमार chapter आगे बढ़ चुका है last topics जो है अब उन्हें हम comprehensively नेक्स वीडियो लेक्शर में discuss करने वाले है I hope चीज़ें clear हैं किसी प्रकार का doubt है तो feel free to ask in comment section till then stay connected keep learning thank you thank you very much Hello everybody this is दिग्राश सिंग राजपूत welcome to magnet brains इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे story of kabir story of santh kabir अब ज्यादा clear होगी चीज़ें ठीक है kabir में बहुत सारे thoughts आते है war movie भी ध्यान आ जाती है clear तो अभी देखिए अभी यह जो topic है story of kabir santh kabir और हमारा जो chapter है confronting marginalization यह दोनों आपस में बहुत कुछ जुड़े हुए हैं कैसे जुड़े हुए हैं कबीर भी एक so called lower caste को belong करते थे he was a weaver ठीक है बुनने का काम करते थे तो society में उन्हें क्या consider किया जाता था कि he belongs to a lower caste ठीक है मुस्लिम फैमिली में जन्म लेने के बाद में वो inspire होते हैं किसे हिंदू भक्ती ट्रेडिशन से बहुत ज़्यादा inspire होते हैं उनके जो verses है कबीर के दोहे सुने होंगे न आपने हिंदी की book में तो जो कबीर के दोहे हैं वो कबीर के दोहे कहां देखने को मिलते आपको गुरुगरण साहिब में भी देखने को मिल जाएंगे तो इस तरह से ऐसा नहीं कि वो किसी एक धर्म से बंदे हुए हैं ठीक है वो सारे धर्मों में उन्होंने क्या किया अपने हिसाब से हर धर्म को समझा अपने हिसाब से हर धर्म को समझाया और हर धर्म का इंसान उन्हें अप्रिशियेट करता है उनके विचारों को फॉलो करता है अब आप मार्जिनलाइजिशन वाले चैप्टर में इस प्रिश्युलिटी कहां से लिए आए सोच रहोंगे एकदम से मतलब चैप्टर चल रहा था ठीक चल रहा था अब ये टॉपिक ऑफ दी टॉपिक हो गया है तो off the topic कुछ नहीं गया है, सारी चीजों को relate करना पड़ेगा आपको आपको एक box में content दिया है लेकिन मैं आपको पढ़ाना इसलिए चारा हूँ कि आप समझो उस perspective को confronting मतलब क्या है कि आप सामना कर रहे हो marginalization का ये खुद एक marginalized community में रहे, ठीक है? कैसे आप उस किया? तो वही चीज जो कबीर के दोहे हमने आपको बताया ना भी तो अब आपका एक home work के चलो एक कबीर का दोहा सारे लोग याद करेंगे और बताएंगे मुझे कि आपको कौन सा कबीर का दोहा पता है या फिर नहीं पता तो सीखना ठीक है? तो कबीर के दोहे में उन्होंने बताया कि किस तरह से जो सुसाइटल स्ट्रक्चर है सुसाइटी जो है उसमें कितनी सारी समस्या है, कितनी सारी प्रॉबलम्स है क्लियर है? तो कबीर वाज आप 15th century poet and viewer who also belong to भक्ती tradition भक्ती tradition क्या होता है? देखो, एक तो क्या होता है? बहुत ritualistic tradition होता है religion का एक ritualistic part होता है, कि ऐसे यग्य करो, ऐसे बली दो, ये करो, वो करो तब जा कि आपके मन के एक्षाय सारी पूरी होगी, तो वो क्या हो गया? वो बहुत ritualistic part हो गया religion का कुछ लोगों ने religion को बहुत simplified रखा बहुत simplified जैसे इनके गुरू थे रामनन तो उन्होंने religion को बता है क्या होता है धर्म क्या होता है धर्म होता है कि इनसान और भगवान के मन के बीच में connection डवलप होना This is the spirituality यही spirituality भी होती है आप कर्म कांड करते फिर रहे हैं कि इतने याग्य करवा दिये उतनी पूजण करवा दिये उतनी सामगरी करवा दिये तो वो क्या है वो बहारी आडंबर होता है एक तरह से भारी भारी शब लग रहे है वो सिर्फ चो आफ है अगर देखा जाए भक्ती ट्रेडिशन के हिसाब से तो भक्ती ट्रेडिशन के लोगों के ये मानना था कि भगवान आपके भीता रहे ठीक है आपको क्या करना है अपने मन में जाग के देखना एक तरह से तो being free of ritual and priest ये था भक्ती ट्रेडिशन अगर और समझना चाहे तो भक्ती ट्रेडिशन में ये नहीं बोलते थे कि आपको अगर अपनी आत्मा को भगवान के आत्मा तक पहुचाना है अगर law लगाना है एक तरह से concentration दोनों के बीच में डवलप करना है तो जरूई नहीं कि उसके लिए बीच में आपको एक priest चाहिए रहेगा जरूई नहीं कि आपको rituals follow करना होगा मन चंगा तो कटोती में गंगा तो मन चंगा तो कटोती में गंगा मतलब क्या है कि आपका मन साफ है तो आप कहीं पर छोटे से तलाब ने भी उसे गंगा मान के इसनान कर सकते हो तो उस तरह की जो सोच रखने वाले लोग होते हैं वो भक्ति ट्रेडिशन को फालो करते हैं कबीर वाउज भक्ति ट्रेडिशन सेंट ठीक है अब क्या होता है अब बात करते कर मार्जिनलाइजिशन की तो इन्होंने मार्जिनलाइजिशन को कैसे कन्फरंट किया तो कबीर अटैक दोस हूँ अटम्टेट टू डिफाइन इंडिविजल्स ऑन दी बेसिस ऑफ देर रिलिजियस और कास्ट अडेंटिटीटीज कबीर ने अपने दोहों के थूँ ठीक है तो जितने भी अपने दोहे होते थे ठीक है तो उन उन दोहे के इस्तमाल करते वे कबीर ने एक मेसेज पहुचाया सोसाइटी को क्या कि यह रिलिजियस और कास्ट अडेंटिटीज के बेसिस पर आप सोसाइटी को देखते हो वो ग टैग लगा देते हो फिर डिस्क्रिमिनेट करते हो वो गलत है उन्होंने अपोस्ट किया इस चीज़ को ठीक है इस पोईट्री ब्रिंग्स आउट दी पावर्फुल आइडिया ऑफ इक्वैलिटी ऑफ और एक्वैलिटी और लेबर मतलब क्या इन्होंने हर इंसान को चाहे 후 वो किसी भी कास्ट इस बी काम को परफोर्म करता हो किसी भी काम को मतलब चयों जूते बनाता हो चाहे बहुत के treat कि, equality के साथ में treat किया His poetry brings out the powerful idea of the equality, equality के idea पर ज़्यादा emphasize कहा है नहीं ठीक है He writes about valuing the work of the ordinary porter, ठीक है, मटकी बनाने वाले का the weaver and the women carrying the water pot सभी को equally उन्होंने क्या क्या, treat किया सभी का काम क्या है, एक समान होता है labor of that in his poetry in his poetry becomes the basis of understanding the entire universe, ठीक है तो अब उनकी जो poetry है तो वो इनी चीज़ होगी है आजू बाजू revolve करती, ना इनोंने कभी Sanskrit सिखी, ना इनोंने कोई ग्रंत पड़ा इनोंने अपनी समझ से society को एक message दिया, देखो बहुत simplified life रही है इनकी, ठीक है वीवर की तरह रहते थे, गाते थे लोगों को सुनाते थे, लोगों को ऐसा लगता थे, यह तो क्या है, यह बोलते है ना परमसत्य वाली बात होगी, युनिवर्सल टृत टाइप से चीज़ होगी, यह जो बोल रहे है इसके लिए, मतलब पूरी तरह से सहीं बोलते थे कभी, ठीक है, और जो उस समय पर आडंबर चल रहा था, जो कह सकते हैं, सुपरफिशल वर्ड चला आ रहा था कि यह रिच्वल्स, वो प्रैक्टिस, यह सारी चीज़ें उसके अगेंस्ट में बोलना चालू किया इन्होंने और जो मार्जिनलाइस कम्यूनिटी थी, तो मार्जिनलाइस कम्यूनिटी को इन्होंने सपोर्ट किया, ठीक है, यह जो इनके आर्गूमेंट्स में ने बताए कि सब को इक्वेलिटी से देखना है, इसारी चीज़ें, तो अगर चैप्टर हम पढ़ते हैं, कन्फरेंटिंग मार्जिनलाइसेशन, तो यह आज से नहीं है, मार्जिनलाइस कम्यूनिटी कभीर के टाइम से क्या करते आ रही है, अपने जो राइट्स का वालेशन हो रहा है, उसके अगेंस्ट में वो लोगों के दोवारा अप्रिशेट किया जाती, गाई जाती, कभीर को, मतलब कभीर के नाम के बाद में सेक्ट चालो गए, लोगों ने धर्म बना लिया, एक अलग से, पन्त बना लिया, ठीक है, कभीर पन्त के लोग, तो वो क्या करते हैं, इन चीज़ों को गाते हैं, जो सूअल हिरकी है जिन लोगों के असल अरग अगता है कि हां, संत कभीर ने कटाक्ष किया एक तरह से किया किया, कि यह सूअल हिरकी वनी हुई है, जा से एक लेडर बना दिया, कि यह यह लोवर कास्ट, यह अपर कास्ट, तो उसको क्रिटिसाइस करें के लिए, आप इनक इसी स्टोरी के थूँ यह जो आइडिया में देना चारत है समझ में आया है यहां तक चीजने क्लियर हैं किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section till then stay connected keep learning thank you thank you very much इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the scourge of manual squinging manual squinging से जुड़ी कुछ चीज़े बताने वाला हूँ अब आपके मन में सवाल सबसे पहले यह scourge क्या है और यह manual squinging क्या है बताते हैं इससे पहले थोड़ा से समझो कि लास्ट वीडियो में हमने कभीर की स्टोरी समझी थी कि किस तरह से संथ कभीर ने marginalization के against में आवाज उठाई ठीक है और आज नहीं आज से बहुत पहले 15th century में अब देखो यह topic क्या बताना चाहरा है scourge of manual squinging मतलब क्या है scourge मतलब होता है कि जब जो चाबुक होता उससे जो पिटाई होती उससे scourge कहा जाता है अब उसमें पीड़ा होती ना तो उस पीड़ा को यहाँ पर दर्शाय गया इस शब्द में अब वो पीड़ा जो है वो homes, tin plates, basket from dry latrine and carrying it on the head to disposal grounds from distance away ठीक है simple सी चीज है क्या होता है कि आपने अधिकतर देखा होगा हो सकता है आपने ना भी देखा हो लेकिन जो rural areas है तो rural areas में इस तरह से जो human excreta होता है animal excreta होता है ठीक है जो उनका waste होता है उसे साफ करने की जिम्मेदारी क्या कर दी जाती किसी एक specific community के उपर दे दी जाती है ठीक है किसी एक specific group के उपर दे दी जाती ही बोल दिया जाता है कि आप लोगों की responsibility है कि आप क्या करोगे human excreta साफ करोगे लोगों गाओं में जो लोगों के dry letterings होते है तो अगर वो खराब हो जाते तो उन्हें साफ करने की responsibility किसी एक community को दे द जाता है उनसे बोला जाता है कि आप जो chambers होते हैं उन chambers में उतरो हातों से सफाई करो अपने सिर पे जो slit होता है उसे लेके जाओ और dispose करो कहीं दूर तो इस तरह से क्या हो रहा है कि आप manually आप इंसान से क्या कर रहे हैं यह काम करवा रहे हैं जो दिखा जाये तो देखो काम कोई भी गलत नहीं होता है अब सफाई रखना कहां गलत होगा लेकिन जिस तरीके से आप गलत करवा रहे हो ठीक है किसी एक human being को क्या कर रहे हो जिससे जान भी खत्रे में जाती है और लोगों की death भी होती है या आप सुनके चौक जाओगे लेकिन हाँ होता है ऐसा कैसे मैनुवल स्केविंजिंग कहा गया है ठीक है यह मैनुवल स्केविंजिंग है अब मैनुवल स्केविंजिंग को अगर हम और समझे तो one who perform this are known as manual scavengers और जो लोग perform करते हैं इस तरह की साफसफ़ाई करने का काम उन्हें manual scavengers कहा जाता है ठीक है अब देखो आगे क्या है this job is mainly done by Dalit women and young girls तो Dalit community की जो women होती है या फिर जो young girls होती तो अधिकतर उन महिलाओं के द्वारा उस section के द्वारा यह काम करवाया जाता है manual scavenging का according to सफाई कर्मचारी अंदुलन ठीक है सफाई कर्मचारी अंदुलन के हिसाब से यहां पर जैसे क्या बताय गया according to सफाई कर्मचारी अंदुलन there are 1 lakh persons from Dalit communities who continue to be employed in this job in this country and who work in 26 lakh private and community dry letterings managed by municipalities तो यह चीज़ समझने वाली है सफाई कर्मचारी अंदुलन जो है तो एक एंजियो और नॉन गवर्मेंट ओर्गनाइजिशन है अब इस नॉन गवर्मेंट ओर्गनाइजिशन के हिसाब से नोनने data जो दिया है तो there are 1 lakh persons from Dalit communities who continue to be employed in this job तो यह जो काम होता है manual scavenging का तो इसमें एक लाग से ज्यादा लोग हैं जो इस तरह का काम कर रहे हैं ठीक है and who works in 26 lakh private and community dry letterings managed by municipalities और यह अधिकतर काम जैसे municipalities नाम आगे ना तो municipality नाम आगे मतलब यह government के द्वारा करवाया जा रहा और यह सोचने वाली बात है कि जहां एक तरह हम equality की बात करते हैं हाँ पर government किसी एक specific community से manual scavenging जैसा inhuman act perform करवा रही है अब आप बोल सकते हो कि चलो ठीक है तो इससे problem क्या है ठीक है साफसफाई तो करना पड़ेगी ना अब इससे problem क्या है तो पहली चीज तो क्या आप क्या आप inequality को प्रमोट तेरो कि आप एक ही community से कहरो कि आप साफसफाई करो पहली चीज यह उसके अलावा दूसरी जो practical problems से वो समझे है आप तो problems faced by manual scavenging ठीक है या फिर manual scavengers तो जो manual scavengers है वो manual scavenging को perform करते हुए किन समस्याओं को किन problems को face करते हैं let us have a look on that they are exposed to subhuman conditions of work and face serious health hazards manual scavengers are exposed to subhuman conditions in what sense तो आप देखिये उन्हें क्या करना पड़ रहा है एक human waste human excreta से भरा हुआ एक chamber है पूरा उसके अंदर उतरना पड़ रहा है यह सब human conditions है कौन human being ऐसा करेगा यह बताइए ठीक है उसके बाद में क्या हो रहा है they face serious health hazards अब बहुत सारी health hazards होते है शरीर तूट जाता इस चीज में अब बोलो के ऐसे कैसे तो अब देखिये क्या हो रहा है कि वहाँ पे बहुत सारी gases release होती है और जो इंसान chamber में उतरा है वह gases inhale होती है inhale करना ही पड़ती है उसे वह gases inhale करता है साथ ही साथ में क्या हो रहा है skin problem ठीक है skin पर बहुत सारे infection हो सकते है ठीक वह कोई अच्छी जगा थो भी ना है अब दोगो क्या होता है तो they are constantly exposed to infections that affect their eyes skin respiratory and gastro intestinal system ठीक है तो अब वह inhale होने के बाद में पूरा जो internal system में आखे खराब हो सकती है तो एक तरह से आप सोचिए कि यह health hazard एक serious health hazard का cause हो सकता है manual scavengers में और हो रहा है यह reports है जो मैंने आपको अभी starting में कहा था कि काफी सारे लोगों की death होती है तो यह problem क्या कह सकते acute एक बड़े level पे इतनी बढ़ जाती है problem कि कभी-कभी लोगों को जो manual scavengers होते होने अपनी जान भी गवाना पड़ती है they get very low wages for the work they perform those working in urban municipalities earn 200 per day and those working privately are paid much less ठीक है यह क्या चीज़ है कि आप इस चीज़ के चलते क्या होता कि ऐसा भी नहीं कि उन्हें बहुत भरके पैसा मिल रहा है उस चीज़ का रिस्क बहुत जादा है रिस्क बहुत जादा होने के साथ में क्या है कि वो बहुत underpaid होते हैं इसके चलते हैं ठीक है उन्हें जो पैसा मिल रहा है तो पैसा बहुत कम दिया जाता है they get very low wages for the work they perform those working in urban municipalities earn 200 per day and those working privately are paid much less और जो privately काम करें उन्हें और कम दिया जाता है they often live in separate settlements on the outskirts of the village and are denied access to temple, public water facilities etc अब क्या हो रहते को यह तो personal level पर उन्हें problem face करना पड़ रही है इसी के साथ साथ क्या होता community level पे ऐसे लोगों को क्या कर दिया जाता है उनके लिए एक अलग कर रहे है तो उसे so called derogatory work कहा जा रहा है बहुत ऐसा निम्न इस्तर का काम कहा जा रहा है यह सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है manual scavengers का अब आप सोच रहोंगा तो government क्यों कर रही है मतलब जैसे municipalities में government मना बोल दे और government ने इनके upliftment के लिए कुछ नहीं किया यह क्या त तो इस तरह से सवाल उठते कि government ने किया क्या आखिर चलो समझते हैं देखो तो in 1993 manual scavengers and construction of dry latrines prohibition act was passed तो अब यहां क्या होता है कि एक act पास होता है जिसके through क्या कर दिया जाता है कि इस तरह के जो काम हो रहे है उसमें कुछ modification किया जाएंगे और उसे prohibit किया जाएगा manual scavengers जो है जो लोग अपने हाथों से अपने सिर पे इस तरह से जो साफसफाई कर रहे हैं chambers में उतर के वह बंद किया जाएगा यह तो practical problems है कि toilets जो है तो आज क्या होने वाला है कि chamber अगर जैसे खराब होता है फिलफ हो जाता है तो उसको खाली करना यह साही चीज़ों तो आपको तो उसको mechanize कर दिया गया आप जैसे आप देखते हैं बहुत सारे municipalities के tanker होते हैं pipe लगाओ काम खतम हो जाता है तो गवर्मेंट ने वो उस end पर मतलब changes लाया है साथ ही साथ में जो manual scavengers manual scavenging को promote किया जाता था ठीक है उसे बंद किया गया और साथ ही साथ में जो dry letterings ह इन में एक तरह से option क्या रहता था option यहीं रहता था कि आपको उतर नहीं पड़ेगा उसमें तो उन्हें क्या उनका construction जो उससे बंद किया गया यह provision act लाया गया कब 1993 में तो इस law prohibits the employment of manual scavengers as well as construction of dry letterings तो यह काम नहीं होगा बंद कर देंगे अला काम ठीक है अब देखो क्या जब यह law आ गया तो क्या उससे did the situation improved कानून बना देने से चीजे सुदर जाती है क्या नहीं जब तक society में societal level पे change नहीं आएगा कैसे चीजे सुदरेगी तो क्या होता है कि कानून था लेकिन लोग चोरी छुपे क्या है लोगों को as a manual scavenger as a manual scavenger employ कर रहे थे ठीक है तो अब तो क्या होता है in 2003 सफाई कर्मचारी अंदोलन and 13 other organizations and individuals filed a PIL in supreme court PIL civics में पढ़के आयो मतलब क्या होता है यह आप comment section मताओगे इसका full form PIL का ठीक है तो क्या होता है एक अजजे डाली गई कहां पे supreme court में सफाई कर्मचारी और दूसरे कुछ NGOs वगरा के द्वारा और उससाब स जैसे क्या हो रहा है और जो government undertaking है government undertaking मतलब क्या है कि government के department से जैसे railways तो railways में भी आज भी क्या करवाय जा रहा है हाथ से लोगों से सफाई करवाय जा रही है तो जैसे जो human excreta human waste होता है उसे साफ करवाय जा रहा है तो इस चीज के against में क्या होता है बहुत सारे NGOs सफाई कर्मचारी आंदोलन जिसने पहले भी pressure create किया था issue को highlight किया था कि इतने सारे manual scavengers हैं देश में तो इन लोगों ने क्या कि आप फिर से pressurize किया government को कि government को कुछ करना चाहिए law लाना चाहिए चीजों में बदला होना चाहिए ठीक है तो अब court के सामने जब यह बात गई तो court ने क्या किया अब court ने court directed every department ministry of the union government and state government to verify the facts within six months ठीक है court ने बोला गर ऐसा आज भी चल रहा है कि railway भी employee कर रहा है और आज भी manual scavengers है law आने के पावजूद भी तो ministry ने मतलब court ने strict guidelines देदी सारी ministry को सारे departments को कि आप verify करो 6 मेने के अंदर अंदर क्या यह exist करता है ठीक है if manual scavenging was found to exist then the government department has to actively take up time-bound program for the liberation and rehabilitation यह शब्द बहुत important है liberation and rehabilitation ठीक है अब क्या होता है कि आप सीधे साफ guidelines देदी है किसने सीधे साफ guidelines देदी है court ने कि government department जो है पता करें कि हाँ यह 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 चीज़े है और अगर आज भी exist करती है चीज़े और अगर आज भी चीज़ें exist करती तो आपको क्या करना होगा government को सबसे पहले यह जो manual scavenging की practice है इसे time bound approach के साथ मैं जल्दी से खतम करना होगी खतम करने के बाद-बाद में क्या करना होगा जो manual scavengers है उन्हें liberate करवाना होगा और rehabilitate करवाना होगा liberate और rehabilitation का मतलब क्या हो गया liberation मतलब उन्हें आजाद करवाओ कि कोई उन्हें वापिस ऐसे manual scavenger बना के काम ना करवाए उनसे और rehabilitation भी एक important part है आप जिसे देखो क्या हो रहा है कि इनसान था जो manual scavenging perform करता था आज उसने manual scavenging perform करना बंद कर दिये लेकिन society तो उसे आज भी manual scavenger की तरह देखेगी तो आप उस इनसान को वापस से society में मतलब उसको वापस से society में equal position पर आना है तो क्या होता था अधिकतर जैसे कहीं किसी एक part के लोगों को सभी लोगों को कह किया जाता है डिस्प्लेस करवा दिया जाता था या फिर displacement नहीं रहेगा रियाबिलियेट करवाया जाता था कि South India में अगर कोई manual scavengers की community थे उनको लागे कही North India में settle करवाती government था कि वो उनकी society change हो तो लोग उनको फिर equal respect के साथ treat करें ठीक है उनके गाओं में अगर उनके वहीं पर रहेंगे तो लोग क्या है उन्हें वही mindset के साथ देखेंगे नहीं नहीं ये तो manual scavengers हुआ करते थे ठीक है वही discrimination वही untouchability सारी चीजे रहेगी clear the prohibition of employment as manual scavengers and their rehabilitation act came into force on December 6 December 2013 ठीक है अब क्या होता है कि ये जो rehabilitation की बात की ना Supreme Court ने तो इस चीज का एक law बनाया गया है कि हाँ अब रोखना ही है manual scavengers को काम करने से और उसके बाद मुनका rehabilitation करना ये government के responsibility होगी government fund देती है proper ध्यान देती है ये law कब force में आया 6 December 2013 को so this was all about the scratch of manual scavenging जो मैंने आपको इस video lecture में बता आया I hope ये information relevant थी box की detail थी लेकिन पढ़ना जानना समझना जरूरी था इसके पीछे का societal concept क्या था वो समझ मैंने चाहिए कि society में इस चीज को कैसे consider किया जाता था क्यों rehabilitation ज़रूरी है क्यों सारी चीज ज़रूरी है clear है तो यह सारा सब कुछ हमने discuss किया इस video lecture में किसी प्रकार के doubt है feel free to ask in comment section till then stay connected keep learning thank you thank you very much hello everybody this is दिगरास सिंग राशपूत welcome to magnet brains इस video में हम क्या पढ़ने वाले हैं इस video में हम पढ़ेंगे आदिवासी demands and the 1989 act 1989 act कौन सा है तो जो हमने पिछले कुछ वीडियो में पढ़ा था जिसे discuss किया था हमने the schedule tribe and schedule caste या फिर उल्टा कर लो schedule caste and the schedule tribe prevention of atrocity act जो था तो उस act के आप से अगर हम समझें तो उस act को पढ़ेंगे और आदिवासी demands आदिवासी communities की क्या demand है वो समझेंगे दोनों के बीच का relation समझने वाले हैं clear अब देखिये क्या है यहाँ पे तो आदिवासी are often unwilling to move from their land and are forcibly displaced आदिवासी को क्या किया जाता है वो आदिवासी की इक्षा न जमीन बेचें वो ठीक है ना चाहते हो भी बेचना पड़ता है अब बेच देते तो उन्हें उस जंगल को छोड़के बाहर जाना पड़ता है तो इस तरह से क्या होता है आदिवासी के साथ में discrimination होता है फाइन यहां तक हो गया अब देखो क्या है अब आदिवासी जो है प ब्हाफ पे जो activist होते हैं ठीक है तो activist लोगू ने activist कौन होता है जैसे activist अगर यहां से जिसे active words से निकल किया आया तो active words मतलब क्या बताना चाहरہ है तो इस तरह से कुछ tribal activists होते हैं जैसे सी के जानू अभी पढ़ेंगे इनके बारे में आगे तो activists demanded the rights guaranteed in the constitution तो क्या होता है कि जैसे अब ये law भी बना है और constitution में भी rights दिये लेकिन अब tribal communities को आदिवासियों को इस बारे में पता नहीं रहता है तो आदिवासियों के बहाफ पे इस तरह से activists क्या करने लगे डिमांड करने लगे ट्राइबल्स के लिए rights कि ये ट्राइबल्स के साथ गलत हो रहा है देखो क्या होता है तो the land belonging to the tribal people cannot be sold to or brought to non-tribal people ये उनका right हो गया tribes का यादिकार हो गया कि जो जमीन किसी एक tribe को belong करती तो उस जमीन को कोई भी खरीद नहीं सकता कोई भी मतलब क्या non-tribal group जो रहेगा ठीक है तो कोई भी जो tribe नहीं है वो उस जमीन को खरीद नहीं सकता उस जमीन को वेश नहीं सकता इस तरह से अपना अधिकार नहीं जमा सकता है उस जमीन पे किसकी जमीन पे ट्राइबस की क्लियर है ना ट्राइबस की जमीन पे कोई भी नॉन ट्राइबल ग्रूप का इंसान कभी भी अपना हक नहीं जमा सकता है ठीक है चलो ठीक है अब क्या होता है इन केस वेर इस हैपने ती कंसिटिशन गैरेंटीज दी राइट टू ट्राइबल पीपल टू री पोज़ेस दियर लैंड ठीक है और अगर इन केस कहीप ऐसा हुआ है कि किसी एक ट्राइब की जमीन को किसी non-tribal company ने किसी non-tribal individual ने खरीद लिया है तो ये अधिकार है कि वो tribes अपनी land को repossess कर लें ठीक है फिर से अपना लें फिर से अपना कबज़ा जमा ले उस पर या फिर से अपना हग कबज़ा थोरी ना किया तो उनका हग है ना one of the violator of the constitutional right is the government itself ठीक है ये जो tribes का अधिकार के बारे में भी हमने उपर बात करी इस अधिकार का एक जो violator है जो violation करता है वो खुद government है खुद government है कैसे तो government क्या कर रही है यहाँ पर समझना government क्या कर रही है government allow non-tribal encroachers in the form of timber merchants paper mills etc to exploit tribal land and to forcibly evict tribal people from their traditional forest in the process of declaring forest as reserved or a century ठीक है तो government क्या कर रही है जखो knowingly unknowingly government एक तरीके से यहाँ पर क्या कर रही है कि जो अलग-अलग groups है ठीक है अलग-अलग groups में जैसे क्या हो रहा है कि non-tribal groups जो है तो उसमें अब कोई paper merchant भी हो सकता है यह लोग आने के बाद में forest से जमीने खरीद लेते हैं वहाँ से product खरीद लेते हैं और tribes जो है तो उनके rights का violation होता है ठीक है तो सीके जानू बोलती ही कि यह गलत है ठीक and to forcibly evict tribe और आप क्या कर रहा है जमीन खरे दें महां तक ठीक अब जमीन खरीद लेते हैं तो आप tribes को वहां से भगा रहे हो जब यह सारी चीज़ें होती है ना तो उन्हें ऐसा लगता है कि यह नहीं होना चाहिए था जो भी हुआ यह गलत हुआ था गलत हुआ है तो इसके चलते क्या होगा कि प्रोटेस वगएरा करने स्टार्ट कर दिया तो शी डिमांडेड कंपन्सेशन फॉर tribes दोस हो आर एविक्टेड तो उन्होंने बोला कि यह गलत हुआ है गल्रिमन ने गलत किया है गल्रिमन शुट पे कंपन्सेशन फॉर दिस ठीक है, government को क्या करना होगा, मौफजा देना होगा फिर क्या होता है, the government must draw up plans and policies for them to live and work elsewhere government को क्या करना होगा, plans policies बनाना होगे, किस के लिए government को बहुत सारे plans, policy बनाना होगा tribes के लिए, जिन लोगों को evict किया, जिन लोगों को आपने वहाँ से हटाया है तो उन tribes के लिए plans policies बने जाए और वो tribes को क्या किया जाए उन tribes को properly फिर से कहीं न कहीं land दिया जा या फिर किसी तरह का occupation दिया जा यह सारी चीज होना चाहिए फिर क्या है proper rehabilitation of the displays तो यही जो मैंने आपको बताया कि एक बार अगर आप पूरा plan बनाते हो उसे ताप से फिर आपको rehabilitation provide करना होगा tribes को rehabilitation मतलब क्या फिर से स्थापित करना कहीं पर फिर से उनको settle करवाना तो यह सीके जानों की demand रही अब जैसे आप देखो कि तो अलग-अलग travel groups हैं जिन्होंने अलग-अलग तरह से सफर किया है अब यहां पर समस्या है क्या देखो एक मैं आपको बहुत basic essence सम चीजे हो गई अब क्या होता है अब वह एक ऐसा इंसानी यह tribe मतलब जंगलों से उटके आ रहा है अब उससे क्या expect करोगे कि वह आके किसी software company में बैटके software मना के देदे आपको ठीक है उनके पास source of livelihood या फिर वह पैदा हुए तो जीने का एक मात्र साधन संसाधन तरीका यह रहे था कि वह जंगलों में अपने हिसाब से जीवन जी अपना लेकिन आप जब इस तरह से क्या करें हो उन्हें उन्हें एक जगह से हटा दे रहे हो दूसरी जगह की तरफ ले जा रहे हो तो यह आप क्या कर रहे हो उनका वहां पे जो भी opportunities थी जो भी उनका जीवन था सु ने डेली मार रहो मतलब इस तरह की मरमर की जीने से अच्छे एक ही दिन मर जाओ उस तरह की जिंदगी हो जाती उन्हें लोग की तो यहां पर tribes कितना सफर करते हैं उस problem की intensity को समझना बहुत जादा जरूरी है I hope you got the concept अब देखिए तो लगबग लगबग chapter complete हो गया last video lecture conclusion का ह क्योंकि वह specific part में दिया तो specifically उस पर बात कर लेंगे एक बार snap recap हो जाएगा और इसी तरह से हमारा chapter पूरा complete हो जाएगा यहां तक सारे main topics हमारे clear हो जोगे हैं किसी को किसी प्रकार का doubt है तो feel free to ask in comment section till then stay connected keep learning thank you thank you very much hello everybody this is दिग्रास सिंग राशपूत welcome to magnet brains इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम discuss करने वाले हैं जो chapter हमने पूरा पढ़ चुके हैं उसका conclusion जी हां कौन सा chapter तो class 8 civics का chapter confronting marginalization इस chapter को हम comprehensively theory part पे complete कर चुके हैं हर topic को sub topic को सारी चीजों को हमने बहुत marginal जरूरी है वो क्या चीज है वो simple सी सटीक सी एक चीज जो है हमारे सामने वो यह है कि आपका जो unit 4 था उसमें आपने पहला chapter पढ़ा understanding marginalization को समझा कि marginalization क्या होता है understanding marginalization के बाद में आपने क्या देखा कि कि किस तरह से marginalization को confront करना है marginalization तो आपके सामने होगा ही होगा अब उस marginalization से आपको कैसे लड़ना है कैसे confront करना है उस से इसको हमने समझा अब पूरा chapter जब समझ लिया तो आपको एक conclusion निकालना है कि अच्छा marginalization तो है society में उसे खतम कैसे किया जाए इस chapter के conclusion में basically वही देखने वाले है कि marginalization तो है उसे confront कर रहे हो आप confront भी कर रहे हो तो अब जब सब कुछ समझ लिया सारा सब कुछ देख लिया आपने अलगला laws के बारे में पढ़ लिया है तो आप chapter को last line के साथ में conclude कैसे करोगे देखिए क्या होता है कि laws होते हैं बिल्कुल हैं बन रहे हैं आगे भी बनेंगे पहले भी थे laws तो हैं अब क्या होता है कोई भी law जो होता है तो law its existence on paper does not mean that it exists in reality जो law है तो उसका paper पे exist करने का मतलब यह नहीं होता है कि वो reality in reality में exist करता है समझना है इस चीज़ को मतलब कानून बना देने से काम खतम नहीं हो जाता है अगर मानलों मैंने एक law बनाया कि जो helmet नहीं लगाए का उसका चालान काटेंगे और police खड़े ह लगा रहे है उन्हें अगर punishment नहीं मिल रही तो law किस काम का है आया रहा है समझ में तो simple सी चीज़ वैसी हां पर भी है कि आपने law बना दिये कि आप marginalization को रोखोंगे आपने law बना दिये कि आप जो marginalized community उने mainstream society में implement करोगे integrate करोगे सारी चीज़ आपने कर लिए लेकिन वो किसी काम के नहीं रहेंगे कब तक जब तक उनका proper implementation नहीं होगा जब तक उन्हें सही तरह से implement नहीं किया जाएगा तो यहां पर क्या है its existence on paper does not mean that it exists in reality ठीके people's effort is required आपको क्या करना पड़ेगा लोगों को अपना effort लगाना पड़ेगा किस form में तो people's effort is required to translate these laws into principles that guide the action of their fellow citizens और even their leaders बहुत golden line नहीं देखना क्या कि law को बना देने से काम नहीं चलेगा आपको क्या करना होगा लोगों को अपने effort लगाना होंगे ताकि क्या हो ताकि जो laws बने हैं so that these laws can be translated into principles that guide the actions of their fellow citizens or even their leaders मतलब कि यह जो law है इन law के against में मतलब इन law के favor में कहो against में कहो दोनों चीज़े एक ही रहेगे आपे क्यों क्यों क्योंकि जब तक वो law के लिए हम बात नहीं करेंगे people's effort नहीं लगेंगे तब तक law किसी काम के नहीं रहेंगे ठीक है अब आगे देखो क्या है और यह यह कैसे हो पाएगा मतलब लोगों को effort कैसे लगाना है तो नहीं धक्का लगाएंगे law को जाके constitution की book को धक्का लगाएंगे हम वो नहीं होगा ना आप किस तरह से अपने efforts को on ground implement करवाओगे तो this can be achieved through the processes of struggle, writing, negotiation and organization यह सारी चीजहां करना पड़ेगी लोगो को struggle करना पड़ेगा ठीक है लिख के देना पड़ेगा लिख के देना पड़ेगा मतलब क्या है कि जैसे हमने देखा है petitions होती है, applications लिखी जाती है तो struggle launch करना पड़ेगा ठीक है वो peaceful भी हो सकती है, violent भी होती है लेकिन violent क्या होता है, constitutionally गलत होता है, violence is not the solution क्योंकि उससे disturbance create होती होती ना तो यह सारा सब कुछ हमने देखा कि किस तरह से आप conclude कर सकते हो चीजों को, कि हाँ, सिर्फ क्या कहते हैं कि marginalization का अतलब यह नहीं है कि सिर्फ laws बना दिया, आपने laws बना देने से आपका काम हो जाएगा आपको क्या करना है, वो marginalization है अगर laws के favor, मतलब marginalization के against में अगर laws हैं तो उन laws का proper implementation भी बहुत जादा जरूरी है clear है, because the desire for equality, dignity and respect is not new, और यह जो पूरी कहानी हमने पढ़ी है कि क्यो marginalization गलत है, तो यह last line में आप सारी चीजों को समझ सकते हैं क्या है, कि because the desire for equality, dignity and respect is not new, marginalization कहाँ खराब हो जाता है, क्योंकि वो लोगों को equally treat नहीं करता है वो लोगों की dignity को hurt करता है, marginalization, ठीक है, हर इंसान respect सीख करता है, respect की चाहा रखता है, और वो respect नहीं मिल रही है ना हर इंसान को तो क्या हो रहा है, तो इस sense में गर हम देखे हैं तो marginalization क्या है, गलत है, गलत था और गलत रहेगा और ये conclusion हम यहाँ पर समाप्त करते हैं, I hope चीजें समझ में हैं यह आपको, किसी प्रकार के doubt हैं तो feel free to ask in comment section आखरी चीज, theory part पर अब chapter पूरा complete हो गया, last topic था, next video lecture हमें हम इस chapter के NCRD solutions discuss करने वाले हैं किसी प्रकार के doubt है तो आपको क्या करना है, आपको पता है, till then stay connected, keep learning, thank you, thank you very much